केरला स्टोरी की एक्ट्रस अदा शर्मा इन दिनों काफी लाम लाइट में नजर आ रही है दे केरल स्टोरी के लिए अदा ने काफी महनत की थी अफगानस्तान में माइनस तोला डिगरी पर अदा ने शूटिंग की थी इस दोरान अदा ने 40 घंटों तक पानी नहीं पिया जिस वज़े से उनकी हालत काफी खराब हो गई थी जिसकी तस्वीरे अदा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की है आप देख सकते हैं अदा के चेहरे पर चोट लगी हुई है साथ ही उनके होट भी फटे हुए हैं अदा कहती हैं कि इस सीन को शूट करने के लिए उन्होंने 40 घंटों तक पानी नहीं पिया था जिस वज़े से उनकी बोडी डिहाइडरेट हो गई थी यहां तक की प्राक्टिस के दौरान उनकी कोहनी और घुटने भी छिल गए थे आखिरकार अदा की मेनत रंग लाई और उन्हें खूब प्यार मिला लेकिन करियर के शुरुआती दिनों में उन्होंने बहुत बार रिजेक्शन जिला है एक इंटर्वियू में अदा ने बताया कि उन्हें रिजेक्ट करने के साथ साथ एक बहुत खास सला भी दी गई थी जिससे एक्टरस खुद भी हैरान थी अदा ने बताया कि लोगों ने उन्हें नाक की सरजरी करवाने की सलाह दी थी अदा कहती हैं, लोग मुझसे कहते थे अपने नाक की सर्जरी करवालो, अब फिल्मे करने के बाद सबको मेरी नाक अच्छी लगने लगी है यहां तक की शुरुवाती दुनों में उन्हें घुंगराले बालो की वज़ा से भी रिजेक्ट कर दिया गया था बता दे अदा शर्मा एक प्रोफेशनल कथक डांसर भी है तीस साल की उम्र में अदा शर्मा अपनी फिटनेस का पूरा ध्यान रखती है जिसे वो अपने सोशल मीडिया पर अकसर पोस्ट करती रहती है और सुर्खियों में च्छाई रहती है बता दे कि अदा शर्मा किसी भी फिल्म की शूटिंग के दौरान वे एक्सरसाइज करना नहीं भूलती और ना ही उसे स्किप करती है वो अपनी हेल्थ का पूरा ध्यान रखती है अदा का कहना है कि वे योगा, डांस और अन्य फिजिकल आक्टिविटी करती रहती है ये सब चीज़ें उन्हें शेप में तो रखती है साथ ही में नाचरल ग्लो भी देती है आपको हमारा पैकेज कैसा लगा? कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले कॉमें बताना नाचरल ग्लो भी देती है नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले